राम्पु शाहबाद के चंदोसी मार्गी सित पुलिया पर रैलिंग ना होने के कारण नाली में मोडरसाइकल गिर गई एक घायल हो गया शाहबाद के महला फराशान SDM कॉलरी में खुले हुए नाली पर रैलिंग ना लगे होने के कारण यहाँ हाथ से हुना आम बात है आज भी एक युवक अपनी मोडरसाइकल सहित नाले में गिर गया आसपराश के दुकान दारवा रहगीर दोड़ पड़े आनन फानन में डॉक्टर के यहाँ लिजाए गया महला मंगोली निवासी विकी लखी बाक इससे शिव मंदर से पूजा करके लोट रही थे तबी उनके सामने से एक बुगी आ रही थी जिसे बचाने के चकर में उनकी मोडरसाइकल नाले में चाकिरी काफी मशक्कत के बाद मोडरसाइकल को निकाला गया पासी बालाजी साइबर कैफे संचलक विजे कुमारवा परचुनी के दुकान चलाने वाले पंडित ब्रज मुहन शर्मा ने बताए कि यहां पर आए दिन हाथ से होते रहते हैं परचासंग और यहां का नगर पंचयाइज बगर आपको कुछ देता ही नहीं यहां पर मौत कुदाबित दे रहे हैं यहां पर जब हासा हो जाएगा तब लोग सुनेंगे परजानी आपको थी तो पहले से भी लेगिन आप लोग ने इसमें देर से अवाज चोट आई देर से इसलिए अवार उठाई हैं इसमें कई हास्ते हो चुके हैं बच्चों का आना जाना है जायत तर स्कूल इदर हैं एक दो साल तीन साल की बच्ची थी वो इसमें गिर चुकी थी इसी काईम का मतलब यही मोसम था वो बच्ची बेती हुए जा रहे थी इसमें दो लोग हम कूदे थे तब उससे निकाला पशें तर सपनी दो कई बच्चे का लिक्षार करण की चब्लबचस बीचेर बच्चों लेकर बादब जो सवारी होती है वही इसमें करिये अग्दि अच्वाली यह मुझूद मैं हमें आख ओन्यारिक्टरे मेरी फुद करिया इसकी शकात कह रहे एकिसी कि शिकात काई भा प्रूप राम बर्मा जी उन्हें तो कई बार यहां पर बलाया भी था लेकिन उनसे भी कोई नहीं करा है शुआ कोई इसकी जो है वर कुछ इसको देवाला ही कर रहा है और मौत को दावत दे आरी है कई बार आस्ते हो चुप अधियो मेरे पास्ता है कि जो तो तबी बीजिए